नमस्कार बच्चों, मैं AMIT KUMAR GUPTA आप सभी का स्वागत करता हूं ISRO ACADEMY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो सबसे पहले आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और सही से रह रहे होंगे और अपनी पढ़ाई को ध्यान में रखते हुए, अपने लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए उसकी प्राप्ति की ओर टारगेट कर रहे होंगे। तो चलिए कि जैसा कि मैंने बताया था कि भाई ISRO ACADEMY अब आपके लिए साइंस की क्लासेस भी रेगुलर पैटर्न पे ले आया है और हम लोग मंगलवार, बृहस्पतिवार और शनिवार को रात आठ बजे आपको एक रिकॉर्डेड फॉर्म में क्लास दे रहे हैं। और ये परीक्षा, ये क्लास का एक टारगेट है कि, कि आप लोगों का जो CHEMISTRY का सेक्शन है पहले ख़त्म कराया जाए, जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो कराई जाएँ, ताकि आपके जो साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, चाहे वो रेलवे या अन्य अदर एग्जाम्स में हैं, वो आप अच्छी तरह से कर सकें बच्चों। तो लास्ट क्लास में आपको पता है कि हम लोग मैटर और सब्सटेंस एक टॉपिक चल रहा था हमारा, पदार्थ या द्रव्य, जिसके बारे में हम लोग पढ़ रहे थे। और इस टॉपिक पे मैंने आपकी दो लेक्चर लिए थे, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने सॉलिड और लिक्विड की प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग लिक्विड की एक और प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे, that is capillary, capillary action, केशिकत्व। और लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था कि cohesive force, adhesive force means ससंजक, ससंजक बल और आसंजक बल, ससंजक और असंजक बल। आज के क्लास में हम उसी को आगे बढ़ाते हुए पढ़ेंगे कि कैसे हम एक साथ ससंजक और असंजक बल के एक साथ दोनों को जोड़ के पढ़ेंगे, means combination of cohesive and adhesive force, और दोनों के कॉम्बिनेशन से एक नई चीज़ उत्पन्न होती है जिसे हम लोग केशिकत्व की क्रिया कहते हैं, कैपिलरी एक्शन कहते हैं, ठीक है। तो कैपिलरी पढ़ेंगे, केशिकत्व पढ़ेंगे, केशिकत्व के उदाहरण पढ़ेंगे, एप्लीकेशंस देखेंगे, किन जीवन में किन किन पक्षों में कहाँ कहाँ पे हमें केशिकत्व या कैपिलरी के एक्शंस दिखते हैं, एग्जाम्पल हैं, और ये एग्जाम्पल्स एग्जाम में बड़े कॉमन होते हैं, पूछे जाते हैं हमसे, ठीक है। तो चलिए आज हम बढ़ते हैं। उसके बाद कुछ बातें हम लोग गैस, गैसियस स्टेज के उसके करेक्टरिस्टिक्स के गुण के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है, ताकि नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ गैस से संबंधित जो प्रिंसिपल्स हैं बेसिक उनको पढ़ते हुए आगे फिर नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़तेंगे। चलिए आज मैं शुरू करने जा रहा हूँ उसका थर्ड पार्ट मैटर और सब्सटेंस का। और मैटर और सब्सटेंस में आज की क्लास में जो हमारा पहला टॉपिक है, जो मैंने बताया कि आज हम ससंजक और असंजक बल का संयोजन, संयोजन combination of adhesive and cohesive force, इसके बारे में पढ़ेंगे, जिसको हम केशिकत्व कहते हैं। और केशिकत्व के कारण चीज़ें भीग जाती हैं, भीग जाती हैं, इसलिए इसे भिगोने की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ वेटिंग या वेटिंग प्रोसेस भी कहा जाता है कि इसके कारण चीज़ें गीली हो जाती हैं, भीग जाती हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं ससंजक और असंजक बल। मैंने बताया था कि एक ही प्रकार के अणुओं के मध्य लगने वाले इनर मॉलिक्यूलर फोर्स को, अंतर आकर्षण बल को, अंतराणु आकर्षण बल को हम ससंजक बल कहते हैं, कोहेसिव फोर्स कहते हैं। इसको मैंने बताया था कोहेसिव होता है, ठीक है। और जो भिन्न पदार्थ के अणुओं के मध्य लगता है उसे हम एडेसिव कहते हैं।
एडहेसिव फोर्स, ठीक है। तो कोहेसिव और एडहेसिव फोर्स, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। लेकिन आज मैं बताऊंगा इनके दोनों के कॉम्बिनेशन से क्या बनता है कि अगर हम दोनों को मिला दें तो एक कैपिलरी एक्शन हमें फॉर्म होता है, केशिकत्व और भिगोने की वजह। तो चीज़ें कैसे भीग जाती हैं, जैसे एक सिंपल सा उदाहरण है, हम अपने कपड़ों को धुलने के लिए बाल्टी में भिगोते हैं और कभी-कभी क्या होता है, हम अपना शर्ट भिगोया लेकिन आधा शर्ट बाहर रह गया और आधा पानी में रहता है, लेकिन हम क्या देखते हैं, धीरे-धीरे वो पूरा शर्ट गीला हो जाता है, ठीक है। तो वो शर्ट गीला होता है तो गीला कैसे हो गया? गीला ऐसे हो गया कि भाई छोटे-छोटे जो कपड़ा हमारा बना, छोटे-छोटे मैट्रिक्स से बना है, उसमें होल्स तो छिद्र होते हैं और वो है चीज़ें, तो उसमें क्या होता है, लिक्विड धीरे-धीरे एक जो धागे हैं उसके कैपिलरी धागे जो होते हैं कपड़े के धागे, पतले पतले धागे होते हैं, ये कैपिलरी का काम करते हैं। केशिकत्व, केशिकत्व क्या होते हैं? केशिकत्व बहुत पतली कांच से बनी हुई या कपड़े से बनी हुई, फाइबर से बनी हुई पतले पतले धागे नुमा संरचनाएं होती हैं, जिनमें लिक्विड क्या करता है, फ्लो कर जाता है, मीन्स क्लाइंब कर जाता है, चढ़ जाता है, बहता है, चढ़ता है। जैसे चिराग या दीपक जो होता है उसमें हम एक कॉटन की बत्ती लगा देते हैं और तेल में डालते हैं और धीरे धीरे बत्ती हमेशा जलती रहती है जब तक तेल उसको मिलता है, ठीक है। तो तेल क्या है, अचानक तो जल नहीं जाता, स्लो धीरे धीरे जलता है। तो इन्हीं चीज़ों को आज हम पढ़ेंगे, देखेंगे कैसे होते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले जानेंगे भाई ससंजक और असंजक बल के कॉम्बिनेशन को क्या कहते हैं। संयोजन को केशिकत्व, केशिका क्रिया के लिए जिम्मेदार माना जाता है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन ही कैपिलरी होती है, कैपिलरी एक्शन होती है, कोशिका क्या क्रिया होती है। और जो तब होता है जब पानी, मैंने बताया भाई क्या है, कोई जल है, लिक्विड है, पानी या तेल है, कोई भी लिक्विड, पानी में या कोई भी लिक्विड होता है, ठीक है, कोई भी द्रव है। पतली कांच की नली में एक सिंपल उदाहरण के बाद द्वारा बताया गया है, पौधों के तनों में, जैसे हम पौधों में देखते हैं कि जब हम पानी कहाँ डालते हैं, जड़ों में, लेकिन पानी की सप्लाई पूरे पौधे में हो जाता है, तो वहाँ भी एक प्रकार का कैपिलरी एक्शन ही होता है। कैपिलरी एक्शन होता है क्योंकि मीन्स जहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं बायोलॉजी में जाइलम और फ्लोएम, हाँ ये का काम है। तो जाइलम क्या है, एक प्रकार के कैपिलरी एक्शन का ही उदाहरण है। वो जड़ों में पानी देते हैं और पतली पतली सिराओं के माध्यम से, वेन्स के माध्यम से वो ऊपर पानी चढ़ जाता है, पूरे पौधे में पहुंच जाता है। तो ये अगर हम पूछे इसके पीछे प्रिंसिपल क्या है, किसका सिद्धांत काम कर रहा है, केशिकत्व का जानते हैं। तो केशिकत्व क्या है, पतली पतली संरचनाएं होती हैं, these are thin structure, thin structures. अब वो कपड़े की बनी हो, ठीक है, कॉटन की बनी हो, या हमने कहा कांच की पतली नली हो, या पौधों की कोशिकाओं के फॉर्म में हो, सेल्यूलोज से बनी हो, वो कुछ भी हो सकती हैं। तो पतली पतली संरचनाएं होती हैं जिनके द्वारा लिक्विड क्या करता है, क्लाइंब करता है, चढ़ता है, तो द्रव होता है इनके द्वारा ऊपर चढ़ता है, ठीक है, या नीचे भी उतर सकता है, ठीक है, ऊपर का नीचे भी आ सकता है, नीचे डाउन भी आ सकता है। पानी क्या होगा, ऊपर चढ़ेगा भी और नीचे आएगा भी, ठीक है।
तो देखिए हमने पढ़ा था जो कोहेसिव फोर्स होता है ये पानी के अणुओं को एक साथ जोड़े रखता है, जबकि एडहेसिव फोर्स, जबकि एडहेसिव फोर्स क्या करता है, ये पानी के अणुओं को अन्य पदार्थ के अणुओं के साथ चिपकाए रखने में मदद करता है। कोहेसिव ससंजक संयोजन मीन्स एक ही अणुओं के मध्य लगने वाला, मैंने बार बार ये बता रहा हूं तो इसको ध्यान रखना एग्जाम अपने दिमाग में, ठीक है। कोहेसिव मतलब एक पदार्थ के अणुओं के बीच, ससंजक पानी के अणुओं को एक साथ रखता है, टुगेदर करता है, मॉलिक्यूल्स को एक साथ रखता है, जबकि एडेसिव फोर्स पानी के मॉलिक्यूल्स को अन्य पदार्थ के मॉलिक्यूल्स, मीन्स जैसे मैंने ग्लास में डाला, जैसे मैंने ग्लास में डाला तो पानी के मॉलिक्यूल्स और ग्लास के मॉलिक्यूल्स मीन्स कांच के मॉलिक्यूल्स या स्टील है तो स्टील के मॉलिक्यूल्स के साथ चिपक जाता है पानी, तो पानी के अणुओं को कांच या पौधे के ऊतक में चिपके रहने में मदद करता है एडेसिव फोर्स। देखिए एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, कहने का मतलब है जो ट्यूब का व्यास डायमीटर जितना छोटा होगा, छोटा मतलब जितना पतला होगा, जितना पतला होगा पानी उतनी ही ऊपर जा सकता है या उतनी ही तेज ऊपर जा सकता है। कहने का मतलब अगर एक मैं सिंपल से एग्जांपल पूछूं, कहूं अगर मेरी कोई आ, मैं कहूं कि हमारे पास चिराग, कई चिराग के बत्तियां हैं, चिराग की बत्ती है हमारे पास, ठीक है, रुई से बनी हुई थी, एक ये है, एक ये है, एक ये है, ठीक है, बिल्कुल पतले से, और नीचे सब में तेल है, ये बढ़िया जल रहे हैं। तो क्वेश्चन है कि ये किसमें तेल सबसे तेजी से चलेगा, सबसे तेजी से बढ़ेगा? हाँ? तो तेल तेज का मतलब ये बहुत अधिक उजाला देने से मतलब नहीं है, मतलब तेल की सप्लाई सबसे ज़्यादा कि जल्दी किसमें, तो जो जितना पतला होगा सबसे फास्ट उसमें होगी, फिर उससे पतला जो होगा सेकंड नंबर पर इसमें स्पीड होगी, फिर उससे मोटा होगा तो थर्ड नंबर पर होगी। कहने का मतलब है जिस चीज़ से, पदार्थ से, कांच से बनाया हो, कपड़े से बनाया हो, कॉटन से बनाया हो, ट्यूब का व्यास जितना पतला होगा पानी उतनी तेज़ी से ऊपर फ्लूइड करता है। तो देखिए कैपिलरी एक्शन क्या है, कैपिलरी एक्शन क्या है, कैपिलरी एक्शन कोहेसिव और एडहेसिव दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। कॉम्बिनेशन के कारण लिक्विड या पानी या तेल वगैरह किसी पतली वेन्स के माध्यम से या पतली नलिकाओं के माध्यम से पानी का ऊपर चढ़ना या पानी का ऊपर उतरना, इसके कारण बहुत सारे एक्शंस होते हैं। अभी देखते हैं हम लोग क्या कहाँ कहाँ केशिकत्व आता है। चलिए आगे देखते हैं कि जो जो ससंजक और संयोजक का संयोजक केशिकत्व की भिगोने की क्रिया है, हम ये देखते हैं इनको। देखिए दो चीज़ों में, कांच में और हमारा मरकरी में, पारे में। जब पारा और पानी को किसी पाइप में हम, सॉरी कांच के बर्तन में रखें, कांच के बर्तन में रखते हैं तो ये मैग्नस कैसा बनाते हैं, तरल पदार्थ के मेनिस्कस, सॉरी मेनिस्कस क्या बनाते हैं, मेनिस्कस मतलब उस द्रव का आकार कैसा होता है, द्रव का आकार मेनिस्कस। चलिए इसको मैं बताता हूँ। देखिए जो पानी होता है, पानी का जो होता है, आप जब ग्लास में पानी को भरेंगे, मान लिया ये ग्लास है हमारे पास, अब वो हमें नेकेड आइज से तो नहीं दिखाई पड़ता है, ये हमारे पास बीकर है या कांच है, ग्लास है। अब हमने कहा इसको पानी में उससे भर दिया जाए, तो पानी को अगर हम इसके मॉलिक्यूल्स को देखेंगे वो तो हमें ऐसे तो दिखता है कि वो भी बराबर आ गया, बराबर आ गया, ऐसे पानी हमने डाल दिया, वाटर हमने पानी से भर दिया, इसमें क्या डाल दिया, हमने पानी डाल दिया वाटर। लेकिन वास्तव में हमें ये ऐसा देखे, देखिए हम माइक्रोस्कोप से देखें इनके मॉलिक्यूल्स को, तो वास्तव में जो वाटर है ये किस तरह हो रहा होगा, इसमें कुछ आपसे कुछ इस तरीके से, ये मीन्स पानी का जो आकार स्ट्रक्चर बनता है, किनारों पर यह तना रहता है, ऊपर की ओर रहता है, ठीक है, ऊपर, लेकिन बीच में इसका साइज कॉन्केव रहता है, अवतल। यही बात बताई गई है। देखिए कि कांच के तरल पदार्थ में मेनिस्कस के लिए इसका वक्र कैसा बनता है, ससंजक और असंजक दोनों ही जिम्मेदार होते हैं, ठीक है। एक ग्लास पानी में पानी का मेनिस्कस सबसे अधिक वहां होता है जहां कांच के संपर्क में होता है, मीन्स जहां पर, यहां पर मेनिस्कस सबसे ऊपर अधिक होता है, लेकिन कम सबसे कहाँ होगा, निम्न के बीच के बिंदुओं में, बीच के बिंदु के साथ एक वक्र या अवतल बनता है। तो ध्यान रखिएगा, अगर हमसे पूछा जाता है कि इसका पानी का वक्र कैसा बनता है, बीच में बनेगा कॉन्केव और किनारे ऊपर उठा हुआ, ये ठीक है, जैसा मैंने बनाया है। लेकिन अगर हम मरकरी का देखें मेनिस्कस, मरकरी का मेनिस्कस देखें कि मीन्स इसका स्ट्रक्चर कैसा बनता है, कॉन्वेक्स बनता है या कॉन्केव, तो ध्यान रखिएगा पारे का जो कॉन्वेक्स मेनिस्कस बनता है कैसा बनेगा, कॉन्वेक्स मेनिस्कस बनता है, मीन्स इसका जो शेप होगा कैसा बनेगा, एक कैसा स्ट्रक्चर फ्लो करेगा। देखिए ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो पारे के मरकरी के मॉलिक्यूल्स के बीच कोहेसिव फोर्स बहुत स्ट्रांग होता है। मैंने पिछले क्लास में भी बताया था, जब मरकरी चलता है तो इतना स्ट्रांग कोहेसिव फोर्स होता है, वो एक मॉलिक्यूल्स को भी छोड़ता नहीं है, खुद का पूरा का पूरा चिपके रहते हैं एक साथ। इसलिए मरकरी जनरली किसी पदार्थ के साथ चिपकता ही नहीं है, स्टिक नहीं होता है वो, ठीक है। अब इसका हम लोग अगर बनाएं तो इसका जस्ट अपोजिट आ जाएगा। हम कहें कि भाई अगर किसी बर्तन में पारा लिक्विड मरकरी रखा है, लिक्विड मरकरी है, तो इसका कैसे बनेगा, इसका कुछ इस तरीके से आएगा, ये मीन्स बीच में उठा हुआ ये तल और किनारे से दबा हुआ, तो यहाँ पर लो लेवल होगा और बीच में हाई लेवल, मीन्स ये उत्तल उठा हुआ बनता है। तो मरकरी का जो मेनिस्कस कहते हैं वो कॉन्वेक्स होता है, उत्तल, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और हमारे जल का अवतल होता है, कॉन्वेक्स होता है, जैसा कि मैंने ये बताया। तो ध्यान रखिएगा, किनारों पर ऊपर, बीच में नीचे, पारे का बीच में ऊपर, दीवारों के आसपास मीन्स इसके लेयर के आसपास क्या होगा, ये ये ऊपर नीचे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ ऊपर यहाँ, तो ये कॉन्केव स्ट्रक्चर और ये कॉन्वेक्स स्ट्रक्चर बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, तो ध्यान रखिएगा।
चलिए इसी को हम लोग फिगर में मैंने बनाया, ये देखिए ये जो हमारा बन रहा है ये ऐसे पानी कुछ इस तरीके से रहता है, वाटर, वाटर मेनिस्कस, मेनिस्कस मतलब होता है इसके वक्र का तल कैसा बनता है, तो बीच में कॉन्केव और इसका पारे का अगर हम कहें मरकरी का, तो मरकरी का जो होता है ये बीच में उड़ा हुआ देखो कुछ इस तरह, तो बीच में ऐसे ध्यान रखना है हमें। इसका बनेगा कॉन्वेक्स और इसका कॉन्केव, हिंदी में अवतल, बीच में सेंटर में, हाँ मिड में, और ये मिड में आपका बनता है उत्तल। तो किसका उत्तल बनता है किसका अवतल बनता है, ये बात हमें ध्यान रखनी है बस एग्जाम में। और इसका रीज़न क्या है, कोहेसिव फोर्स। कि मरकरी का कोहेसिव बहुत स्ट्रांग होता है, इसलिए क्या वो आपस में इतना जुड़ जाते हैं कि ऊपर उठे हुए बिल्कुल प्रतीत हो जाते हैं, ठीक है। जबकि पानी क्या है, पानी का क्या बीच में कोहेसिव फोर्स बड़ा स्ट्रांग होता है, किनारे हल्का हो जाता है, तो ये कांच से चिपक जाता है। चलिए अच्छा एक चीज़ और देखिएगा, अब जैसे हम लोग क्वेश्चन पूछता है कि जो कांच के बर्तन या बीकर बनाए जाते हैं, बीकर देखते हैं ना, अब उसमें जैसे कोई एसिड्स रखने हैं या अल्कोहल रखनी है, वो बहुत महंगी शराब आती है। अब हमारा जो बीकर है कांच का कुछ इस तरीके पदार्थ से बना है, नॉर्मल है कि वो पतली पतली वेसल्स, उसमें क्या होगा, वो अल्कोहल इतना कॉस्टली होता है कि अगर वो कांच की पतले पतले छिद्रों से होकर चढ़ गया ऊपर तो क्या होगा, उसका जो इफिशियंसी होगी हाँ बर्तन की, वो कम हो जाएगी, उसमें क्या लिक्विड वो मात्रा घट जाएगी। तो हम क्या करते हैं कि जब भी कोई, हम क्या करते हैं कि ऐसे बर्तनों को बनाने के लिए आसंजन, आसंजन के, की मात्रा को कम कर देते हैं, मीन्स एडहेसिव की अमाउंट कम कर देते हैं। और इसके लिए कांच को बनाने के लिए हम एक मिनट उसमें कुछ चीज़ें मिलाते हैं जिनको हम सर्फेंटेक्स कहते हैं। सर्फेंटेक्स ऐसे पदार्थ होते हैं जो क्या करते हैं कि एडेशन को कम कर देते हैं, द अमाउंट ऑफ एडेशन को रिड्यूस कर देते हैं। इससे क्या मिलाया जाता है कांच में बनाते समय, इनकी कैपिलरी के जो एक्शंस की क्रिया कम हो जाती है, कैपिलरी एक्शंस कम होते हैं। जब कैपिलरी एक्शन कम हो गए तो क्या होगा, कैपिलरी हमारा जो भी उसमें पदार्थ होगा वो बहेगा नहीं ज़्यादा दूर तक, मीन्स कंटेनर में अधिक पानी या कोई भी अल्कोहल बच जाएगा। तो सर्फेंटेक्स क्या होते हैं, सर्फेंटेक्स ऐसे पदार्थ होते हैं जो एडेशन को कम करते हैं लिक्विड को, और उस बॉटल की या उस बीकर की क्षमता को बढ़ा देते हैं, एफिशिएंसी को बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें जो बहुत महंगी कॉस्टली चीज़ें होती हैं उनके लिए सर्फेटेक्स का यूज़ कर। अब जो नॉर्मल चीज़ है, पानी है, तो उसमें तो सस्ते कांच होते हैं, उनको क्यों बनाएंगे भाई। चलिए आगे देखते हैं। तो इसी बात को हम इंग्लिश में देख लेते हैं फटाक से कि combination of cohesive and adhesive force capillary and wetting actions क्या होते हैं। तो combination of cohesive and adhesive force is responsible for capillary action. फिर मैंने बताया कि दोनों का कॉम्बिनेशन ही हमारा केशिकत्व या कैपिलरी एक्शन कहलाता है। Which what happens when water climbs up the interior of a thin glass tube और the stem of a plant. Means किसी प्लांट की शाखाओं में जब चढ़ जाता है पानी या कांच की दीवारों में चढ़ जाता है, चिपक जाता है, इसको हम लोग कैपिलरी कहते हैं। Cohesion holds the water molecules. मैंने कहा था पानी के अणुओं को जोड़े रखने में कौन जिम्मेदार है? कोहेशन, ससंजन। लेकिन जब वो पानी किसी दूसरे पदार्थ से चिपक जाता है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? एडिशन, असंजन, ठीक है। The smaller, the smaller the diameter, मैंने बताया कि कोई नली जितनी पतली होगी पदार्थ की डायमीटर, अभी मैंने बताया था चिराग वगैरह का उदाहरण दिखाया था, धूप बत्ती, आ, दीपक की चिराग की बत्ती दिखाया, तो मैंने कहा जो पतली, जितनी भी हमारी पतली चीज़ें होंगी उसमें उतनी ज़्यादा तेज़ स्पीड होगी, और जितनी मोटी होंगी, जितनी मोटी होंगी ट्यूब उतना स्लो चढ़ेगा वाटर। तो किस ट्यूब में, तो व्यास इसका डायमीटर जितना कम होगा उस कैपिलरी का, उस केशिकत्व का, जितना पतला होगा पानी की स्पीड उतनी तेज जाएगा और उतनी जल्दी भी चढ़ेगा। हाँ? चलिए, Cohesion and adhesion are also responsible for meniscus of a liquid. कि लिक्विड कैसा वक्र फॉर्म करता है, मैंने अभी बताया कि अगर वाटर मॉलिक्यूल्स में है तो वो कॉन्केव बनाता है, और अगर, अ, मरकरी में हम देखें तो वो कॉन्वेक्स बनाता है। कॉन्केव कॉन्वेक्स अभी दोनों मैंने बताए, फिर से मैं आपको फिगर में दिखा देता हूँ, ठीक है। वही बात है, तो water, uh, mercury molecules form convex meniscus in the middle and water molecules form concave meniscus in the center, ठीक है। तो दोनों क्या हैं ध्यान रखिएगा। चलिए अब हमें ये देखना है कि जो हमारे कैपिलरी एक्शन है कहाँ कहाँ पर हमें इसके उदाहरण दिखाई पड़ते हैं। और देखिए ये क्वेश्चंस हमारे किसी भी एग्जाम में, आपके एसएससी, रेलवे, किसी भी एग्जाम में, या मैं कहूँ सिविल सर्विसेज में भी, आरओ वगैरह में भी, सब में पूछे जाते हैं। आरओ है, पीसीएस में है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, हाँ, यहाँ आते ही आते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं कि केशिकत्व के एप्लीकेशन, हम प्रयोग कहाँ कहाँ पर देखते हैं। अभी मैंने उदाहरण बताया कि देखिए बत्ती में धागों की केशिका क्रिया, बत्ती में धागों की मतलब बत्ती के जो धागे होते हैं, धूप, आ, आपके चिराग की बत्ती होती है, लालटेन की बत्ती होती है, इसमें चिराग, लालटेन, हाँ लालटेन जानते हैं ना, लालू प्रसाद यादव का चुनाव चिन्ह भी है, लालटेन कहते हैं ना, तभी कब जलेगी, जब तेल चढ़ेगा, और तेल चढ़ेगा तो वो क्या है, बत्ती होगी। और बत्ती हमने देखा होगा आपने, वो कैसे होती है, ऐसे होती है बत्ती, कपड़े से बनी होती है, ऐसे ऐसे धागे से बुनी रहती है। अब धागों से बुनी नहीं तो धागे किसका काम करते हैं, कैपिलरी एक्शन का। अब तेल इसमें जब सूट करता है तो चढ़ता हुआ चला जाता है, ठीक है। तो इस बत्ती के धागे जितने महीन होंगे, जितने पतले होंगे और जितने तेज़ी से टाइट होंगे, बढ़िया से बंधे होंगे, उतनी ही तेज़ी से तेल चढ़ेगा। लेकिन जितने फैले होंगे उस होंगे उतनी धीरे धीरे तेल चढ़ेगा, ठीक है। स्पंज, स्पंज जानते हैं, सोख्ता। स्पंज के एक टुकड़े में केशिकत्व के कारण पानी जमा रहता है। स्पंज देखते हैं ना, जिससे स्लेट वगैरह बचपन में साफ करते थे, सोख्ता आता था, तो उसमें उसमें क्या है देखिए, आ, हम लोगों ने देखा जैसे साइकिल के गद्दी का फॉर्म वगैरह, फॉर्म जो निकलता है सोफे सेट में, गद्दों में, अब उसमें हल्का सा पानी डाल दीजिए, देखिए पूरा सोख जाता है, सोख कर देता है, क्योंकि वो छोटे छोटे होल्स होते हैं उसमें, और होल्स होते हैं वो क्या करता है, एक प्रकार का कैपिलरी का उदाहरण हो, केशिकत्व का काम करता है। ऐसे ही ब्लॉटिंग पेपर, टिश्यू पेपर वगैरह, तो छिद्रों की कोशिका द्वारा ही स्याही को ये सोख लेते हैं। तो टिश्यू पेपर वगैरह, स्याही वगैरह, या हम देखिए आजकल हाथ पोंछने के लिए टिश्यू पेपर का यूज़ करते हैं, कुछ लोग बहुत सारे काम करते हैं टिश्यू पेपर, यहाँ तो टिश्यू पेपर से पोंछने का काम होता है। तो टिश्यू पेपर क्यों लिक्विड को, नमी को, पानी को सुखा लेता है? कैपिलरी एक्शन के कारण, ठीक है। पौधों की जड़ों में देखिए, पौधों की जड़ों में जिसमें जाइलम सेल टिश्यूज होते हैं, पौधों की जड़, ठीक है, जाइलम केशिका के द्वारा मिट्टी से पानी को सोख लेते हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि किस प्रक्रिया के द्वारा पौधों की जड़ें मिट्टी से पानी को अवशोषित कर लेती हैं, एब्जॉर्ब कर लेती हैं और उसे अन्य पौधों के हिस्सों में पहुंचा देती हैं। तो अभी मैंने बार बार बोला मैं कि पौधों के तने या पौधों की जड़ें केशिकत्व के द्वारा वाटर सप्लाई करती हैं, तो ध्यान रखिएगा। स्याही को ऊपर उठाने के लिए देखिए, जो हम लोग पहले निब वाले पेन, जो इंक वाले पेन यूज़ किए जाते हैं, तो कलम की निब को क्या किया जाता था, नोक को बीच से फाड़ दिया जाता था। ऐसे निब होती थी कुछ, ये आप देखते थे निब होती तो निब को बीच से एक लाइन ऐसे बनी रहती थी डॉट, निब को बीच से फाड़ देते थे यहाँ पर पतली सी एक लाइन। ये क्या था, एक पतली, मतलब वो कैपिलरी एक्शन का, मतलब इतनी पतली बनाई जाती थी, वहाँ बहुत तेज़ी से फ्लो करता था, और जब इंक वहाँ फ्लो करती थी वही धीरे धीरे हमारे पेज में हम लिखते थे और वो इंक आ जाती थी, हम इसकी सहायता से लिख लेते थे। तो निब वाले पेन से लिखना कौन से एक्शन का उदाहरण, ये भी कैपिलरी का एक्शन होता है। देखिए आंसू जो हमारी आंखों से निकलते रहते हैं, जब आप रोते हैं तो आंसू निकल आते हैं, तो आंसू बहते तो ये भी महीन महीन नलिकाओं से आते हैं। इन ग्लैंड्स को हम क्या कहते हैं, लैक्राइमल ग्लैंड्स।
अश्रु ग्रंथि, आंसुओं की ग्रंथि को हम लैक्राइमल ग्लैंड या अश्रु ग्रंथि कहते हैं। तो आंखों से आंसू निकलना ये भी कैपिलरी का एक उदाहरण होता है। इसके अंदर जो हमें दिखते नहीं है, पतले पतले इसमें वेन्स है हमारे, ठीक है, तो इनसे क्या ऊपर की मिट्टी का नम हो जाना, मतलब अगर नीचे कोई मिट्टी पानी डाला गया तो पानी को मिट्टी क्या करती है, पहले सोख लेती है, लेकिन ज़्यादा पानी है बॉटम है तो ऊपर धीरे धीरे मिट्टी क्या हो जाती है, फिर से गीली हो जाती है। तो ऊपर की मिट्टी का गीला हो जाना केशिकाओं के माध्यम से पानी की सतह पर तेज़ी से बढ़ना। अब देखिए मिट्टी में क्या होता है, अगर कहीं बारिश हुई है, बारिश हुई है तो क्या होता है, पानी नीचे चला जाता है। मान लिया कोई मिट्टी हो, सूखी मिट्टी थी, अब वहाँ बारिश हुई, पानी नीचे, पानी भूमि के अंदर चला गया, डिपॉजिट हो गया। अब धीरे थोड़े समय बाद यहाँ पर क्या आती है, घास फूस आ जाती है, घास आ जाती है, ठीक है, घास आता, अब ये घास क्या काम करती है, ये घास केशिकत्व का काम करती है। घास क्या काम करती है, ये कैपिलरी केशिकत्व का काम करती है, घास केशिकत्व का काम करती है। अब ये घास फूस क्या है, खरपतवार, यही पानी अंदर के पानी को कैपिलरी के द्वारा ऊपर ला देते हैं, जिससे ऊपर की मिट्टी में गीली हो जाती है। इसीलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि बारिश के बाद खेतों की जुताई क्यों कर देनी चाहिए। देखिए बारिश होती है तो बारिश से क्या होता है कि बारिश आएगी मिट्टी में, पानी में पानी का जमाव बढ़ा देगी, लेकिन जैसे ही खरपतवार आते हैं उसमें घास हरी हरी उगाएगी, खरपतवार उगने लगेंगे। अगर आप इन खरपतवार को हटाएंगे नहीं तो ये क्या करेगा, कैपिलरी एक्शन के माध्यम से पानी ऊपर आएगा और ऊपर क्या है, धूप है, धूप से पानी सूख के पूरा चला जाएगा। तो जो बारिश का पानी मिट्टी को होल्ड करना चाहिए था वो केशिकत्व के कारण ऊपर वाष्पीकृत हो जाएगा, तो फिर से मिट्टी में पानी नहीं रहेगा। और मिट्टी में नमी होना खेतीबाड़ी के लिए बड़ा अच्छा होता है, ठीक है, तो हमें ज़्यादा सिंचाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब आप देख लीजिए बहुत सारे एप्लीकेशन हैं हमारे आम जीवन में कि मिट्टी का गीला हो जाना, क्यों खेत को जोत देते हैं, केशिकत्व के हटाने के लिए यहाँ उल्टा डिमेरिट हो जाता है, ठीक है। तो इंक का यूज़, टिश्यू पेपर का यूज़, ब्लॉटिंग पेपर का यूज़, निप पेन का यूज़, चिराग की बत्ती है, तौलिया। हाँ देखिए शरीर में हमें पसीना आता है, नमी आती है, तो हम तौलिए का प्रयोग करते हैं। तो तौलिया देखते हैं ना कितने सॉफ्ट मटेरियल से बनाई जाती है, जो तौलिया है कितने सॉफ्ट मटेरियल से, वो भी क्या है, धागों से बुनी हुई है। अब धागों को जैसे ही हमारे अपने शरीर में रखते हैं वो पसीनों को क्या, कैपिलरी छोटे छोटे छिद्र है, वो पसीनों को अपने सोख लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ये कैपिलरी एक्शन है, ठीक है। चलिए तो वही चीज़ हम लोग इंग्लिश में भी, जो लोग इंग्लिश में बच्चे हैं तो उनको देख लीजिएगा, मैंने बहुत डिटेल में समझा दिया इसको, ठीक है। कैपिलरी एक्शंस, ठीक है, लैम्प का rises due oil, wick of a lamp rises due to capillary actions of threads in the wick. तो आप बत्ती में कैसे ऊपर पहुंच जाता है। द एक्शंस ऑफ टॉवेल अभी मैंने जस्ट बताया। Water is retained in the piece of sponge, sponge में कैसे वाटर रिटेन कर जाता है, इकट्ठा रहता है। ब्लॉटिंग पेपर, टिश्यू पेपर कैसे होंगे, रूट हेयर्स ऑफ अ प्लांट्स, वही मैंने capillary action. Tip of a nib pen is split, क्यों तोड़ दी जाती है, अभी इसे तोड़ने का मतलब चीर दी जाती है।
Tears moves through tear ducts, ठीक है, ये डक्ट्स क्या हो, कैपिलरी एक्शन का काम करते हैं। क्ले सॉइल्स आर डैम्पल्ड, क्यों? जो मिट्टी है, नमी है, नमी ऊपर आ जाती है, मिट्टी ऊपर आ जाती है, सोख लेती है इसको नीचे से ऊपर। ये आप सबके किसके उदाहरण होते हैं, कैपिलरी एक्शंस के उदाहरण होते हैं बच्चों। चलिए आगे हम लोग थोड़ा सा गैस के बारे में थर्ड भी एंट्री कर देते हैं इस क्लास में, ठीक है। तो गैसीय अवस्था के गुण क्या होते हैं, गैसियस फॉर्म की अवस्था, गैस अवस्था के गुण क्या होते हैं, क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, तो मैंने कई बार बताया हुआ है, बार बार फिर हम आज बता रहे हैं कि गैस ऐसे पदार्थ होते हैं जिनका कोई फिक्स शेप एंड वॉल्यूम नहीं होता, तो इनका कोई डेफिनेट शेप एंड वॉल्यूम नहीं होता, इनका कोई आकार निश्चित नहीं होता और ना ही कोई आयतन निश्चित होता है। पदार्थ की अन्य अवस्थाओं की तुलना में इनकी डेंसिटी बहुत कम होती है, तो हल्की होती है ना गैसें, गैसें हल्की हैं तो इनकी डेंसिटी कम होती है, तो गैसों का घनत्व तो कम होता है जितना ठोस और तरल पदार्थों की तुलना में। अगर हम डेंसिटी के बेस पे अरेंज करें तो सबसे अधिक डेंसिटी किसकी होती है, सबसे अधिक सॉलिड की डेंसिटी होती है, देन लिक्विड की, देन गैस की, ठीक है। तो सबसे कम किसकी है, गैस की, तो सबसे ज़्यादा ठोस की, फिर द्रव की, फिर गैस की। तो अगर हम डेंसिटी के अकॉर्डिंग इनको अरेंज करें, ठीक है, ऐसा क्यों होता है? देखिए गैस के जो मॉलिक्यूल्स हैं इनके बीच में बहुत अधिक इनर मॉलिक्यूलर स्पेस होता है, मीन्स वाइड सबसे ज़्यादा होता है, इसलिए इनके मॉलिक्यूल्स काफ़ी दूर दूर होते हैं और इनके बीच मॉलिक्यूल्स में गैप होता है। जब गैप होता है तो इनके बीच में बहुत अधिक काइनेटिक एनर्जी, तो क्वेश्चन पूछेगा कौन से पदार्थ के अणुओं के बीच गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी सबसे अधिक होती है, तो किनके बीच में होती है काइनेटिक एनर्जी का, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी किन मॉलिक्यूल्स के बीच सबसे अधिक होती है। अब जब इतनी ज़्यादा होती है तो ये बहुत ज़्यादा आपस में टकराते हैं, ठीक है, एक दूसरे से कोलाइजन करते हैं, इतना ज़्यादा टकराते हैं कि ये गर्म हो जाते हैं, और ये कोलाइजन इनके अणुओं के बीच टकराहट तब तक चलती रहती है जब तक पूरे बर्तन में एक समान संतुलन नहीं आ जाता, जब तक गैसें पूरे बर्तन में ना फैल जाएं। तो मैंने क्या बताया भाई, गैस के कणों के बीच बहुत अधिक खाली जगह होती है जिनमें बहुत अधिक गतिज ऊर्जा होती है, कण बहुत तेजी से फैलते हैं पूरे बर्तन में, एक दूसरे से टकराते हैं जिससे वह फैल जाते हैं, और तब तक फैलते हैं जब तक वे पूरे बर्तन कंटेनर में समान रूप से वितरित ना हो जाएं, समान वॉल्यूम में एक जगह इकट्ठा हो जाता है। जब अधिक गैस कण एक कंटेनर में प्रवेश करते हैं, क्वेश्चन ये है कि अगर कोई बर्तन है उसमें अधिक मात्रा में गैस के पार्टिकल्स को इंटर कर दिया जाए, जैसे हम जानते हैं सिलेंडर में, सिलेंडर में छोटा है लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा गैस भर जाती है, कंप्रेस करके भरी जाती है, लेकिन हमें अभी ये देखना है एक कंटेनर में प्रवेश कर जाते तो क्या होगा। अब गैसों को फैलने की जगह, कणों को फैलने की जगह नहीं है भाई, कम जगह है और कण पार्टिकल्स ज़्यादा हैं तो फैलने की जगह कम होगी, और वे क्या होंगे, कंप्रेस हो जाते हैं, संकुचित हो, आपस में लड़के डिस्चार्ज हो जाते हैं, ठीक है, वे क्या हो जाते हैं, डिस्चार्ज होते हैं। और ये कर कंटेनर के आंतरिक आयतन पर, भाई अब जगह नहीं है तो क्या करेंगे, कोई कंटेनर है तो उसमें क्या करें, इंटरनल जो उसके आयतन पर बहुत अधिक फोर्स लगाते हैं हर तरीके से, इसीलिए ब्लास्ट भी होते हैं। ध्यान रखिएगा कि गैस सिलेंडर वगैरह इतने ज़्यादा ब्लास्ट क्यों कर रहे होते हैं, क्योंकि कंप्रेशर कंप्रेस कर दी जाती है गैसें, छोटे बर्तन में बहुत अधिक मात्रा में गैस भर दी जाती है संपीड़ित करने के लिए, ठीक है, एक सिलेंडर में बहुत ज़्यादा गैस डाल दी जाती है। वो क्या है, बर्तन कभी कभी किसी भी कारण से दुर्घटना होती है तो धड़ाम से बोलते हैं, क्यों? क्योंकि गैस क्या हो रही है, गैस बाहर आने का प्रयास करती हैं, वो इतना ज़्यादा ताकत लगा रहती हैं कि उसको फाड़ देती हैं हम। तो चलिए, और इस बल को, तो गैसें जो बर्तन पर बल लगाती इसी को हम प्रेशर कहते हैं। तो किसी सरफेस पे गैसों द्वारा लगाए गए प्रेशर को हम बल या दाब कहते हैं, प्रेशर कहते हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम इंग्लिश में देख लेते हैं। तो gas has no fix shape and volume, ठीक है, गैस है लोअर डेंसिटी, तो सबसे कम डेंसिटी इनकी होती है लिक्विड और सॉलिड की तुलना में, ठीक है। There are there is a great deal of empty space between particles which have lot of kinetic energy. अभी भी मैंने बताया क्योंकि उनके पार्टिकल्स में स्पेस बहुत होता है, इसलिए काइनेटिक एनर्जी भी बहुत ज़्यादा होता है। बहुत ज़्यादा ये टकराते हैं एक दूसरे से, डिस्चार्ज हो जाते हैं और फिर क्या करते हैं, कंटेनर की वॉल पे बहुत तेज़ी से प्रेशर डालते हैं और ये इसी कारण से, और इसी प्रेशर को हम, फोर्स को हम प्रेशर कह देते हैं। The particle exerted more force on their interior volume of container, ठीक है, बहुत ज़्यादा डालते हैं, इसी को हम प्रेशर कहते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए, गैस अवस्था के गुण क्या बात है भाई, प्रेशर अभी मैंने बताया कि गैसों द्वारा लगाए गए कंटेनर पे हम प्रेशर कहते हैं, दाब को व्यक्त करते हैं। करने के लिए कई इकाइयों को हम इसको, इस प्रेशर को, गैसियस प्रेशर को एक्सप्लेन करने के लिए कई यूनिट्स का यूज़ करते हैं, जिसमें कई यूनिट्स हैं, जैसे एटमॉस्फेयर, थर्ड में एटीएम, या एटीएम नहीं कहेंगे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर या एटमॉस्फेयर शॉर्ट फॉर्म में एटीएम बोलते हैं। पीसीआई, पाउंड पर इंच क्यूब, हाँ, पाउंड प्रति वर्ग इंच, पारा के millimetre, M M H G, millimetre H G, ठीक है, ये बहुत कॉमन यूज होता है प्रेशर मिलीमीटर एच जी में। पीसीआई, पीसीआई मतलब pound per cubic inch, pascal, ये देखिए, तो प्रेशर की एक बड़ी यूनिट क्या है, पास्कल। इसके अलावा एटमॉस्फेयर, मिलीबार, मिलीबार भी यूज होती है। तो वन एटीएम, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना पर होता है, तो ये 14.7 PSI, pound per cubic inch, ठीक है, 14.7। लेकिन हमें ये ध्यान रखना है, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितने एम एम एच जी के बराबर होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
सात सौ साठ एम एम एच जी के सेवन सिक्सटी और ये कितने किलो पास्कल के बराबर होता है? तो kilo pascal one zero one point three kilo pascal, लेकिन ये ध्यान रखिएगा वन थाउज़ेंड पास्कल्स, ठीक है। तो दाब का मात्रक है, गैसीय प्रेशर का यूनिट पास्कल भी है, एम एम एच जी भी है, पी एस आई भी है, ए टी एम एटमॉस्फेयर भी है। वन एटमॉस्फेयर की वैल्यू होती है 14.7 पी एस आई, या वन एटमॉस्फेयर इक्वल टू होता है सात सौ साठ, seven sixty M M H G millimetre, H G मतलब मरकरी होता है, वन ज़ीरो वन के पास्कल या वन थाउजेंड पास्कल्स, ठीक है। अगर हम दाब को, जो प्रेशर है, एक समीकरण में, इक्वेशन में ड्राइव करें तो पास प्रेशर को हम पी के रूप में इंडिकेट करते हैं। इसके अलावा प्रेशर के अतिरिक्त उस इक्वेशन में और क्या चीज़ मेजरेबल होती है, मापने योग्य होती है, तो हम उस इक्वेशन में प्रेशर को, दाब को पी से, टेम्परेचर को टी से, वॉल्यूम को वी से, और जो गैसीय पार्टिकल्स होते हैं इन पार्टिकल्स को, गैसीय पार्टिकल्स को मोल नंबर, मोल संख्या या एन या मोल में इंडिकेट किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा। गैसीय ताप, देखिए जो गैसियस टेम्परेचर हैं, जुड़े कार्य, जितने भी इसकी यूनिट होती हैं हम वो केल्विन में लेते हैं। ऐसे टेम्परेचर के हम कई यूनिट यूज़ करते हैं, डिग्री सेल्सियस, डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। केल्विन, केल्विन टेम्परेचर का एसआई यूनिट भी होता है, तो इसी एसआई यूनिट का हम गैसीय टेम्परेचर, तो गैसों के तापमान को हमेशा किस यूनिट में व्यक्त किया जाता है, केल्विन यूनिट में। ध्यान रखिएगा, केल्विन में गैसियस टेम्परेचर को एक्सप्लेन किया। तो हमें ध्यान रखना है कौन-कौन से यूनिट्स को हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो हमने पास्कल का भी यूज़ किया, हमने एम एम एच जी का भी यूज़ किया, हमने पाउंड पर क्यूबिक इंच भी यूज़ करते हैं, और एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर कितने एम एम एच जी के बराबर होता है, वन एटी एम, तो इसको बिल्कुल seven sixty M M H G, और ये हमारा सी लेवल पे काउंट होता है। अब देखिए गैसीय अवस्था के गुणों में कुछ बातें और हैं। देखिए हमें एक चीज़ मालूम है, क्योंकि टेम्परेचर और प्रेशर, टेम्परेचर और प्रेशर हर स्थान पर वेरी करता है, वेरी मतलब अलग-अलग बदलता रहता है। तो अब अलग-अलग जब बदलता है टेम्परेचर और प्रेशर, जब अलग-अलग बदलता है तो क्या होता है, तो इसमें कोई यूनिफॉर्म फॉर्मेलिटी नहीं आ पाती, एक जैसी बात नहीं आती। तो इसी को हम एक स्टैंडर्डाइजेशन बनाने के लिए एक यूनिट यूज़ होती है कि उनको स्टैंडर्ड बनाया जाए। इसके लिए मानक तापमान और दाब को हम लेते हैं, स्टैंडर्ड प्रेशर एंड टेम्परेचर को, जिसको हम S T P, standard temperature and pressure कहते हैं।
Standard temperature and pressure की हम बात करते हैं तो गैस को अलग अलग स्थानों पे अलग अलग होते हैं भाई, हर जगह के लिए हम भिन्न भिन्न यूनिट्स थोड़े ले सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर होना चाहिए और एक प्रेशर फ्रीजिंग पॉइंट होना चाहिए। अब देख लेते हैं, तो इसके लिए हम पानी को मानते हैं। तो पानी का जो स्टैंडर्ड टेम्परेचर होता है, मानक तापमान, उसका हम फ्रीजिंग पॉइंट मानते हैं, हिमांक मतलब जिस पर वो फ्रीज होता है, जमने लगता है। तो पानी कितने पर, तो पानी 32 डिग्री फ़ारेनहाइट पे जमता है, पानी 0 डिग्री सेल्सियस पे जमता है, या फिर पानी 273, 273.15 केल्विन ना। तो हम लिख लेते हैं, ये प्रेशर हमारा लिखा था, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और पानी का स्टैंडर्ड प्रेशर कितना मापा जाता है, 1 ATM, एक एटमॉस्फेयर। 1 ATM, 1 ATM का मतलब ये समुद्र तल पर पृथ्वी द्वारा वायुमंडल पर, मीन सी लेवल पर, समुद्री तल पर वायुमंडल कितना प्रेशर डालता है, ठीक है। तो ये कितना है, 760 mmHg, ठीक है। तो इतना प्रेशर पड़ता है समुद्री लेवल का हमारे ऊपर, ठीक है। तो ये कुछ बातें हुई, इसी चीज़ को हम इंग्लिश में देख लेंगे, ठीक है। Properties Of Gases में there are several units to express pressure. Pressure को व्यक्त करने के लिए बहुत सारी इकाई हैं, जिसमें हम लोग atmosphere, pound per square inch, P S I, हाँ, pound per square inch, atmosphere, millimetre of mercury, M M H G जिसको कहते हैं हमने, पास्कल। मैंने वही बताया अभी, इन यूनिट तो रिलेटेड वन अप एक दूसरे से संबंधित हैं। One A T M equal to fourteen point seven P S I, P S I मतलब pound per square inch, 76 M M H G के बराबर होता है, 101.3 किलो पास्कल के बराबर होती है, और या फिर 1000 पास्कल के बराबर होती है। बिसाइड्स प्रेशर, ठीक है, प्रेशर के अतिरिक्त कुछ अन्य चीज़ें भी इक्वेशन में इनको हम लोग देखते हैं। तो मैंने बताया प्रेशर को पी से, ठीक है, वॉल्यूम को वी से, और टेम्परेचर को हम टी से इंडिकेट करते हैं। और जो पार्टिकल्स ऑफ मॉलिक्यूल हैं मॉल पर या मॉल को हम एन से इंडिकेट करते हैं, ठीक है। तो ये चार चीज़ें आगे हम देखेंगे, जो बहुत सारे Charles law, Boyle's law, gaseous law हम लोग पढ़ेंगे, थोड़ा समझेंगे क्या रिलेशन होता है, उनसे जुड़े हमारे क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम में। तो चलिए बच्चों, आज हम इतना ही करते हैं। आ, अच्छा, जो मैंने आगे थोड़ा सा बताया था ये देख लीजिए। तो स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर, फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है, अभी मैंने 32 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है, फ़ारेनहाइट, 0 डिग्री सेल्सियस और three two seventy three point one kelvin. या फिर स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर कितना होता है वाटर का, standard pressure is 1 atmosphere of water is that is seven six.
एम एम एच जी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये चीज़ें हमें करनी थी। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, धन्यवाद, ठीक है। फिर मिलेंगे हम लोग आगे से जो गैसियस प्रिंसिपल्स हैं इंपॉर्टेंट, और उसके साथ ही हम टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे इसको। तो अब हमने जो पढ़ दिया physical classification of matter और सब्सटेंस हमने पढ़ा, जिसमें हमने सॉलिड लिक्विड गैस की प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे या पढ़ ली हैं दो की, और एक गैस की कुछ बची हुई हैं उसके प्रिंसिपल से रिलेटेड, और भी कुछ पदार्थ की कुछ दो अवस्थाएं और हैं। हम लोग प्लाज्मा पढ़ेंगे, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग पहुँचेंगे, शिफ्ट करेंगे जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ के एलिमेंट, कंपाउंड और मिक्सचर, उनकी तरफ बढ़ेंगे। तो आज के लिए क्लास इतनी ही, ऐसे ही हम लोग मिलते रहेंगे। आप बिल्कुल वीडियो को देखिए, उसे लाइक करिए और लोगों को बताइए जो पढ़ना चाहते हैं ऐसा, ठीक है। तो पढ़ाई के नाम पर हम लोग बिल्कुल भी कोताही नहीं बरतेंगे, एक एक टॉपिक क्लियर किया जाएगा जो आपकी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। आप पेपर उठा के देखिए, यहाँ से क्वेश्चंस आपको ज़रूर मिलेंगे। चलिए, thank you.